हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम लोग करेंगे अपना प्रैक्टिस सेट नंबर 23। 23 प्रैक्टिस सेट का जो है ये पार्ट नंबर फर्स्ट है और इसमें हम ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करने वाले हैं। और आप लोगों को पता ही है बच्चों, पेपर में बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है और जो बच्चा मैथ के सारे क्वेश्चन सही कर लेगा उसका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट पक्का होगा, ये आप लोगों को पता है। क्योंकि मानसिक योग्यता और हिंदी तो सभी बच्चे कर लेते हैं, लेकिन मैथ में ही अटकते हैं और मेरिट में अगर नंबर लाना है तो ये इस तरह के सवाल आपको आने चाहिए। और जितने बच्चों के आंसर मेरे सोल्व करने से पहले आ जाए वो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना, और साथ ही ये भी बताना कि जितने मैंने सवाल कराए उनमें से कितने क्वेश्चन उन लोगों के आते थे और कितने बच्चों को मुझसे पहले आंसर आ गए, और जो नहीं आपसे आए वो इसमें समझ लेना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और क्वेश्चन करने से पहले मैंने इन सब की playlist बना दी है, जो भी आपके प्रैक्टिस सेट है या आज ट्वेंटी थ्री प्रैक्टिस सेट है और उससे पहले जो ट्वेंटी टू सेट है उन सब की हो गई है। अगर आपको देखना है तो नीचे लिंक दिया गया है, उससे आप देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं, और करने से पहले लाइक और सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाले सारे अपडेट आप तक पहुँचते रहें। रमेश व दिनेश की कुल आय अट्ठारह सौ है। यदि उनकी आय का अनुपात चार अनुपात पाँच है तो रमेश की आय क्या होगी। तो बच्चों में यार रमेश और दिनेश का जो है अनुपात दिया गया है और साथ ही साथ हमें कुल आय दी गई है, यानी कि टोटल जो इनके पास है वो एटीन हंड्रेड रुपीज़ हैं दोनों को मिलाकर। अब हमें बताना है इसमें से रमेश की आय क्या होगी। तो जब आपको ऐसा प्रश्न कहा जाए कि आपको उनकी आय का अनुपात और टोटल आय दी जाए, किसी एक की पूछ ले, तो सबसे पहले क्या करोगे आप, अनुपातिक योग निकालोगे। अनुपातिक योग का मतलब है जो भी आपको अनुपात दिया गया है टोटल, इनको प्लस कर लेंगे तो चार प्लस पाँच इज इक्वल टू कितना हो गया, नौ। ये आपका अनुपातिक योग हो गया। अब आपसे पूछा रमेश की आय, तो हम लिखेंगे बच्चों यहाँ पे कि रमेश की आय, समझ लेना ध्यान से, गलती मत करना पेपर में। रमेश की आय बराबर क्या करते हैं, जो टोटल आय होती है, जो कुल आय है हमारी अट्ठारह सौ रुपये, इसको हमें भाग करना है अनुपातिक योग से। अनुपातिक योग कितना आया था हमारा, नौ से, और गुणा करेंगे। देखो अगर रमेश की आय पूछी है तो रमेश का जो भी अनुपात है, देखो रमेश अनुपात दिनेश है तो रमेश आपका पहले लिखा है तो ये जो पहले वाला है ये रमेश का अनुपात होगा। तो टोटल आय को अनुपातिक योग से भाग कर कर रमेश के अनुपात से गुणा कर देंगे। चलिए नौ दूनी हो गया अट्ठारह, दो सौ, दो सौ की चार से गुणा करेंगे आपका आठ सौ रुपये। तो बच्चों रमेश की आय हमारी आठ सौ रुपये हो गई। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर। अगर हमसे दिनेश का पूछ लेता तो यही प्रक्रिया करते, बस यहाँ पे हमें रमेश की जगह दिनेश लिखते और जो दिनेश का अनुपात था उससे हम गुणा करते पाँच से, तब आपका दिनेश का आ जाता। अगर दोनों की पूछता तो रमेश का तो आ ही गया था, टोटल आय में से रमेश को माइनस कर देते, दिनेश का आ जाता। क्लियर बच्चों, तीनों तरीके से हम इसको कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा ध्यान से। यदि दो हज़ार की आबादी में चालीस व्यक्तियों की मृत्यु हो गई तो कितने प्रतिशत व्यक्तियों की मृत्यु हुई, हमें ये बताना है। तो बच्चों अगर हमें जन्म प्रतिशत या फिर मृत्यु प्रतिशत निकालना हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अगर हमें मृत्यु प्रतिशत निकालना है तो हम क्या करते हैं कि जितने व्यक्तियों की मृत्यु हुई है उनकी संख्या लिखेंगे, मृत व्यक्तियों की, और साथ ही साथ कुल कितने व्यक्ति हैं उनकी करेंगे। देखो अगर हमें जन्म के निकालना होता तो हमें जन्म लगाते ऊपर, और अगर मृत्यु प्रतिशत पूछा है तो मृत्यु कितने व्यक्तियों की हुई है और भाग कुल व्यक्ति से हम करेंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो टोटल आबादी थी 2000, यानी कि पूरे जो व्यक्ति थे वो 2000 थे टोटल, और उनमें 40 की मृत्यु हुई थी। तो 40 भाग 2000 गुणा में हम 100 करेंगे और हमारा उत्तर आ जाएगा। 100 से ये कैंसिल हो जाएगा, जीरो से ये वाला जीरो और दो दूनी चार। तो यहाँ पे जो मृत्यु प्रतिशत है वो दो प्रतिशत है। ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट राइट आंसर। अगर आपसे पूछ लेता कि भाई जन्म जन्म प्रतिशत बताओ, तो यहाँ पे बच्चों का व्यक्तियों का जन्म दे के रखता, तो हम जो है जन्म व्यक्ति और अपॉन में कुल व्यक्ति, और अगर मृत्यु पूछा है तो कितने व्यक्ति की मृत्यु हुई है और अपॉन में टोटल। नीचे हमेशा टोटल ही आता है जब भी हम प्रतिशत निकालते हैं। क्लियर हो गया होगा ये सवाल, कोई डाउट नहीं है किसी बच्चे का। चलिए अगला प्रश्न आपका कार्य और समय से, ध्यान से समझिएगा, इसकी शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा। राम किसी कार्य को दस दिन में और मोहन उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे हमें ये बताना। देखो बच्चों जब ये अकेले अकेले काम करते हैं तो राम जो है इस काम को कर लेता है दस दिन में, टेन डेज में, ठीक है। और जो मोहन है, मोहन वो काम को करता है पंद्रह दिन में। अब हमसे पूछ रहा है कि ये बताओ कि दोनों मिलकर कार्य करें तो कितने दिन में पूरा करेंगे, यानी कि राम भी मिलकर काम करे और प्लस में मोहन भी एक साथ काम करें तो कितने दिन में करेंगे। तो जब बच्चों आपसे ऐसा कहा जाए कि एक व्यक्ति इतने दिन में करता है, दूसरा इतने दिन में पूरा काम करता है, दोनों मिलकर करें तो कितने दिन में, तो आपको ध्यान रखना है दोनों व्यक्ति का जो काम है ये, इन दोनों काम का गुणनफल और हमें इसको भाग करना इन दोनों के काम के योगफल से, दस प्लस पंद्रह, और आपका उत्तर आ जाएगा पंद्रह दशाम कितना हो गया बच्चों एक सौ पचास, और पंद्रह दस कितना हो गया पच्चीस, पच्चीस से इसको भाग कर देंगे हम लोग, पाँच तिया पंद्रह, पंजो पंजो पच्चीस और पाँच से तीस कटेगा छः बार, तो दोनों मिलकर काम को छः दिन में करेंगे। ऑप्शन नंबर वन आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों, समझ में आया ना? ध्यान रखना अगर एक काम को मिलकर करता है और बी काम को काम को करता है और ए बी दोनों मिलकर करेंगे तो क्या करना है आपको, ए गुणा बी दोनों के काम का गुणनफल और बटे में दोनों के काम का योगफल। यही ट्रिक हमने यहाँ पे लगा ली। राम दस दिन में कर रहा था, मोहन पंद्रह दिन में, तो दोनों के काम का गुणनफल बटे में दोनों के काम का योगफल, आपका उत्तर आ जाएगा। क्लियर हुआ बच्चों? अगला प्रश्न देखिए, ये आपका चाल तथा समय पर आधारित है, इसको ध्यान से करिएगा। एक ऑटो रिक्शा की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटा है तो चार घंटे 40 मिनट में उसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी? तो यहाँ पे बच्चों ऑटो रिक्शा की गति यानी कि आपको चाल दी गई है, जिसको इंग्लिश में स्पीड कहते हैं, ये आपका 90 किलोमीटर प्रति घंटा दिया गया है और यहाँ पे हमें समय भी दिया गया है और समय हमारा चार घंटे चालीस मिनट।
तो बच्चों यहाँ पे देखो चाल है हमारी किलोमीटर प्रति घंटा में और समय हमारा घंटे और मिनट में दिया गया है और हमारे सारे ऑप्शन देखो तो किलोमीटर में है। तो जब बच्चे हमारी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में हो और दूरी किलोमीटर में हो तो हमारा समय जो है ये प्योर घंटे में होना चाहिए, हवर्स में। तो ये आपका चार घंटे और जो चालीस मिनट है इसको हम घंटे में बदल लेंगे। जब मिनट को घंटे में बदलते हैं तो उसको साठ से भाग करना पड़ता है, क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होती है। ये कट जाएगा जीरो से जीरो, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो कितना हो गया चार प्लस दो बटा तीन हवर। ये टोटल हमारा टाइम आ गया। इसको हम सोल्व कर लेंगे, तीन चौक बारह और बारह में दो प्लस करेंगे तो चौदह बटा तीन घंटे, ये टोटल यात्रा का समय है। अब पूछ रहा है उसने कितनी दूरी तय की गई होगी, तो बच्चों आपका दूरी जो होता है जिसको हम डिस्टेंस कहते हैं वो आपका होता है स्पीड इंटू टाइम, चाल गुणा समय के बराबर। चाल हमारी है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा और समय आया है हमारा फोर्टीन अपॉन थ्री घंटा। तीन से नब्बे कटेगा तीस बार, अब गुणा कर लेंगे चौदह तिया बयालीस और एक जीरो यहाँ लगेगी, तो चार सौ बीस किलोमीटर की दूरी जो है ये ऑटो रिक्शा तय करेगा। ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर। यहाँ पर सीखने वाली बात ये थी कि हमारा जो समय था वो घंटे और मिनट में दिया गया था और चाल हमारी किलोमीटर प्रति घंटा में है और दूरी भी हमारे सारे किलोमीटर में ही है। तो हमारा जो समय है ना ये प्योर घंटे में होना चाहिए, पर ये घंटे और मिनट में था तो मिनट को हमने साठ से भाग करके घंटे में बदल लिया, फिर इस घंटे में जोड़ लिया और फिर हमने इसको हल कर लिया। क्लियर है बच्चों, कोई डाउट तो नहीं है? कमेंट बॉक्स में बता देना अगर हुआ तो, फिर अगले वीडियो में उसको क्लियर करेंगे। अगला प्रश्न देखिए, एक व्यक्ति 550 में एक रेडियो खरीदकर उसे 625 रुपये में बेच देता है, तो उसके द्वारा प्राप्त लाभ की राशि कितनी होगी। तो बच्चों यहाँ पे हमें क्रय मूल्य दिया गया है, कॉस्ट प्राइस 550 रुपये है और फिर इसने इसको बेचा है 625 रुपये में। तो बच्चों जो हमारा क्रय मूल्य होता है वो होता है जो हम खर्च करते हैं और सेलिंग प्राइस जो हम बेचते हैं। अब देखो लाभ हमसे पूछा है प्रॉफिट, प्रॉफिट बराबर क्या होता है, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तो बच्चों इसने खर्च तो किए थे 550 और सामान बेचा 625 का, तो 625 में से 550 हम लोग यहाँ पे माइनस कर देंगे, ये आपका हो जाएगा 5 और 12 में से 5 गए 7, तो इसको बच्चों पिछहत्तर रुपये का लाभ हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों। अगला प्रश्न देखिए, ये वाला आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा वाला बार बार पेपर में आता है। एक परीक्षा में आकाश ने मीनू से 10 अंक अधिक प्राप्त किए तथा संजय ने मीनू से 15 अंक कम प्राप्त किए। यदि इन तीनों के कुल अंक 310 हैं तो संजय के अंक ज्ञात करो क्या होंगे। तो देखो आकाश ने मीनू से 10, तो आकाश की तुलना भी मीनू से की गई है और संजय ने मीनू से 15 कम, यहाँ पर भी मीनू से ही तुलना की गई है। तो बच्चों जिससे दोनों की तुलना की है पहले उसको मान लो। आप यहाँ पे लिखो कि माना मीनू के जो अंक हैं वो एक्स अंक प्राप्त किए है मीनू ने तो प्रश्न के अनुसार अगर मीनू ने एक्स अंक प्राप्त किए हैं तो आकाश ने मीनू से 10 अंक अधिक किए थे, तो आकाश के हो गए एक्स प्लस दस अंक। और यहीं पर संजय ने मीनू से 15 अंक कम प्राप्त किए थे, तब संजय के अंक हो गए यहाँ पर एक्स माइनस पंद्रह, क्योंकि देखो आकाश ने मीनू से 10 अधिक और संजय ने 15 कम, सबकी तुलना मीनू से हुई थी तो मीनू के हमने एक्स अंक मान लिया। प्रश्न के अनुसार कहा गया कि तीनों के कुल अंक जो है 310 थे, मतलब मीनू, आकाश और संजय को अगर हम अंकों का योग करें प्रश्न के अनुसार तो इन तीनों के अंकों का जो योग है वो बराबर क्या है, 310 है। इनको प्लस करेंगे एक्स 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 कितना हो गया आपका तीन एक्स, और यहाँ पे माइनस के पंद्रह और प्लस के दस, माइनस करेंगे तो माइनस पाँच बचेगा, बराबर में तीन सौ दस। अब बच्चे तीन एक्स बराबर, ये जो हमारा जब हम समीकरण को हल करते हैं जो माइनस की संख्या होती है इधर बराबर से इधर आकर वो उसका निशान बदल जाता है, प्लस की हो जाती है, तो तीन सौ दस प्लस में पाँच, तब आपका तीन एक्स बराबर तीन सौ पंद्रह। अब इसको बच्चों हल करेंगे तो x बराबर जो x के साथ गुणा में होता है वो इधर भाग में जाता है, तो तीन सौ पंद्रह भाग तीन, हल करेंगे तीन ही कम तीन, एक में पहाड़ नहीं चलेगा जीरो, और तीन पंजे पंद्रह, तो x बराबर कितना आ गया बच्चों एक सौ पाँच अंक। अगर मीनू के पूछता तो मीनू के हो गए हैं एक सौ पाँच अंक। हमसे पूछा संजय के अंक बताओ, आकाश के पूछता तो एक सौ पाँच में हम दस प्लस कर देंगे तो आकाश के भी आ जाएंगे। साथ ही साथ हमसे पूछा है संजय के अंक कितने थे, तो बच्चों हमें तो खासकर संजय के बताने हैं, तो संजय के अंक थे मीनू से पंद्रह कम, तो मीनू के आए हैं एक सौ पाँच, उसमें से हम पंद्रह माइनस कर देंगे, जीरो, दस में से एक आपका नौ, तो बच्चे संजय के जो है नब्बे अंक आए, ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर। आकाश के पूछता तो ये आपके हो जाते एक सौ पच्चीस, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ ये वाले भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखते हैं। आकाश की एक सौ पच्चीस नहीं एक सौ पंद्रह आते, क्योंकि एक सौ पाँच और दस एक सौ पंद्रह हो गए, लेकिन हमसे संजय पूछे थे तो संजय के हमने निकाल दिए। खासकर था आपका स्टेटमेंट, ये जो स्टेटमेंट आपने बना लिया तो क्वेश्चन तो आप लोग आसानी से सोल्व कर लोगे। तो बस इसमें यही ध्यान रखना किससे तुलना की गई है, तो पहले उसके मान लो, फिर उससे जितने ज़्यादा जितने कम है उसके अनुसार रख के टोटल को योग को हल कर लेंगे। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखिए, ये भी आपका लाभ हानि पर आधारित प्रश्न है। एक कलम को बारह रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है तो उसका क्रय मूल्य क्या होगा। तो बच्चों देखो बारह रुपये में बेचने पर बोल रहा है, यानी कि हमें सेलिंग प्राइस दिया गया है यहाँ पे रुपीज़ ट्वेल्व, और यहाँ पे बोल रहा है लाभ होता है, प्रॉफिट परसेंटेज है ट्वेंटी परसेंट, तो पूछ रहा है इसका क्रय मूल्य क्या होगा, कॉस्ट प्राइस हमें बतानी है, क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस। तो बच्चों ध्यान रखिएगा जब आपको विक्रय मूल्य और प्रॉफिट परसेंटेज दिया रहे और आपसे क्रय मूल्य पूछ ले तो ध्यान रखना क्रय मूल्य बराबर होता है आपका सौ बटे में सौ प्लस प्रॉफिट परसेंटेज और इसकी गुणा होती है विक्रय मूल्य से, सेलिंग प्राइस जो भी है। तो यहाँ पे बच्चों हमारा सौ इंटू सेलिंग प्राइस कितना है हमारा, बारह रुपये में सामान को बेचा है, और भाग करेंगे सौ प्लस प्रॉफिट परसेंटेज से, प्रॉफिट परसेंट है बीस, तो सौ में बीस जोड़ेंगे एक सौ बीस, हल कर देंगे इसको बच्चों, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और बारह से बारह, तो कितना बचा हमारे पास दस। तो इस पेन का क्रय मूल्य कितना था, रुपये दस। ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर। क्लियर बच्चों? सो ये आपका था बच्चों 22 का पार्ट नंबर फर्स्ट। इसके अगली क्लास में हमारा होगा 22 का पार्ट नंबर सेकंड, जिसके अंदर हम अपने ये बचे हुए क्वेश्चन करेंगे, ये भी सब इंपॉर्टेंट है। तो अगली क्लास के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाला अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। और आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो इस नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वहाँ से आपको मिल जाएंगे।